हाई वेड़न में आमेदियव टेंगुरी और आप से भीरा स्वागत है हमाई यूट्यूब चैनल यूट्यूब्स में आज की इस वीडियो में हम के इस अवी कर देखने वाले हैं तो बिना कोई टाइम वेस्ट की सीधे स्टार्ट करते हैं हमाई क्वेशन नम्र टेस्ट अब इसके अंडर में च्छे टेस्ट होते हैं तो आपको हो सकता है क्वेशन आजाए कि बाई च्छेंग को आप नाम लिख दो सिर्फ इतना भी आ सकत तो अलग अलग टाइप से question आ सकता है इन सारी details को हम आगे answers में एक एक करके देखेंगे सारे test के लिए यहाँ पर मैंने एक slide में पूरा डाल दिया है कि इतने test होते हैं और वो किस चीज के लिए होते हैं इन से भी दो टाइप के question आ सकते हैं और पहले भी past में आ चोके हैं वो हम जब answer देखेंगे तो slide में भी आपको previous year questions और कुछ important questions भी देखने को मिलेंगे तो किस type से आजाते हैं कि भाई आपको एक elderly citizen का lower body strength test करना है तो कौन सा test आप कराऊगे तो आपको left side की information दी गई है right side की पूछी गई है या फिर आ सकता है कि arm curl test आप करा रहे हो तो उससे क्या test होगा तो आपको left side की information लिखनी होगी इसके लिए हम एक chair चाहिए इसकी straight back हो seat at least 44 cm की हो ताकि वो comfortably बैठ सके और एक stop watch चाहिए time measure करने के लिए करते कैसे मैं आपको picture के तुरू समझाओंगा chair को हम wall के टिका के लगा देंगे ताकि वो पीछे खिसके ना और उसमें comfortably बैठेंगे shoulder width पर अपने legs रखेंगे और अपने जो arms और इस तरीकी से अपने chest पर रखेंगे elbow से rotate करके और जैसे ही 30 second का timer start होगा तो city run होगे जो participant होगे वो खड़े होंगे और बैठेंगे खड़े होंगे और जितने यादा reps कर सकेंगे उसका attempt देंगे 30 second के timer को खतम होने पर अगर वो खड़े standing position में होते हैं तो इसको भी एक rep count किया जाएगा scoring इसकी क्या होती है कि 30 seconds में आपने कितने rep किये इसको count किया जाता है यह table देखके डरियेगा मत यह मैंने book से डाल दी है लेकिन यह याद करने की जरुवत नहीं है यह कभी भी नहीं पूछी गई है तो इसको रट्टा मानने की बिल्कुल भी जरुवत नहीं है आप जब अपना answer लिखेंगे तो उसमें आप इस तरीक से लिख रहे होंगे कि इसकी scoring जो है उसमें 30 seconds के timer में कितने reps complete हुए कितनी बार वो stand वो अपनी chair से उसको count किया जाता है पिर आता है हमारा arm curl test इसका जो main purpose है वो हमाई upper body strength और endurance को measure करना है इसमें 5 pound का weight चाहिए women के लिए और 8 pound का weight चाहिए men के लिए एक chair चाहिए इसमें कोई भी arm support नहीं होना चाहिए और एक stop watch चाहिए time measure करने के लिए इसका procedure हम देख लेते हैं इसमें भी आप एक chair पर बैटें body की तरफ होगा और completely straight होगा इसके बाद जैसे ही 30 second का timer start होगा जो participant होगा उस weight को उठाएगा हमने देख लिया है कितना weight men or women के लिए होगा और उपर जाते समय पार्म को अपना upward facing हो जाएगा और पूरा complete bend होना चाहिए arm और उसके बाद नीचे जाते समय complete straight होना चाहिए arm इ उसको हम scoring के time पर calculate करेंगे और यह होगी हमारी इसकी scoring इसके बाद आता है chair sit and reach test अब यह हमारी lower body flexibility के लिए use होता है इसके लिए हम एक ruler चाहिए एक chair चाहिए जिसकी back straight हो 44 cm height हो और इसके बाद हम इसका उसीजा देखते है इसमें भी जो participant है उनको एक chair पर बिठाया जाएग नी एकडम straight होने चाहिए और यह heel से जमीन को touch कर रहा होगा यहाँ पर 90 degree angle बनेगा अपने ankle से हाथों को एक क्यूपर लेकर रखा जाएगा और participant को बोला जाएगा कि आप inhale करिए और फिर exhale करते सामें आपको hip joint से सामने की तरफ bend होना है जितना आप comfortably bend हो सकते है उतना आपक अपने सबसे farthest bend को hold करके रखना है यहाँ पर एक चीज़ important है कि participant खुद को जर्क नहीं देंगे force नहीं करेंगे जितना वो जा सकते है comfortably उस position को 2 second तक के लिए hold करेंगे अब इसमें हम measure कैसे करेंगे अगर उन्होंने अपने toe को touch कर लिया तो यह हो गया zero measurement इसके बाद अगर touch नहीं कर पाई यहाँ पर gap है तो इसको हम measure करेंगे और gap नहीं है आगे चलेगा वो toe से इसको भी हम measure करेंगे अब आगे चले जाते हैं तो यह हो गया हमारा positive score और पीछे रह जाते हैं तो यह हो गया हमारा negative score हम जो nearest half inch है या पर nearest centimeter है उसको measure कर लेंगे positive रहने कि आपकी flexibility ब पर रूलर चाहिए measurement करने के लिए इसमें क्या करेंगे एक arm जो हमारा head के side से पीछे की तरफ जाएगा जो हमारा palm है वो back को touch कर रहा होगा जितना far जा सकते हो उतना far लेकर जाएंगे इसको फिर दूसरे arm को हम पीछे की तरफ से फिर अपने जो हमारी back है back के center की तरफ उप पर लेकर जा रहे होंगे इसमें हमारा जो palm है वो अपनी body के against face कर रहा होगा इसमें attempt यह ही है कि जितना जादा हम एक दूसरे को overlap कर सके उतना करना है यहां पर भी कोई over forcing नहीं होनी चाहिए जाकि movements नहीं किये जाते है इसमें भी अब यहां पर touch हो जाता है arm fingers हमाई touch हो जा करेंगे हम nearest half inch या पर सेंटीमेटर को score को check कर लेंगे उसको measure कर लेंगे यहां पर एक important चीज है two trials आपको पहले participant को देने है तक उनको समझ में आ जाए इसको कैसे करना है उसके बाद जो हमारा actual हमारा test है उसको करा जाएगा पर आता है eight foot up and go test का purpose होता है speed को evaluate करना agility और person का balance कैसा है walk करते हैं समय उसको evaluate करना बसे एक चीज़ याद रखिएगा आपको question में purpose पूछा जाए objective पूछा जाए या पर कोई और term में जाए confuse मत होएगा answer हमारे सारे यही है terms अलगाला हो सकते है question में लेकर आप confuse मत होएगा equipments का क्या लगते है एक chair लगती है जिसकी straight back हो 44 cm height हो stop watch लगती है cone marker लगते है measuring tape लगता है और एक area लगता है खाली अब इसको हम करते कैसे cheer walker किनारे रखी जाएगी जिसमें participant को एकदम normally बिठा दिया जाएगा pair zone in पर rested होंगे हाथ pair के उपर रहेंगे उसके बाद एक cone हम mark करेंगे जो की होगी हमारी 8 feet away और जैसे ही go बोला जाएगा participant को participant को खड़े होना है walk करते हुए cone के around गूमना है और वापिस जाके अपनी seat पर बैठना है यहाँ पर walk करना है running allowed नहीं है और इस time को note किया जाएगा और उससे scoring दी जाएगी यहाँ पर दो attempt करा जाएगे participant और best time को note किया जाएगा इसमें one tenth of a second को हम record कर लेते हैं यानि कि 3.8, 4.6, 5.8 जितना भ age के हिसाब से 6 minute walk test इसका purpose है aerobic fitness या फिर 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 को check करना इसके लिए में एक measuring tape चाहिए और एक stopwatch चाहिए अब क्या करेंगे हम 50 yard का rectangular area को mark कर लेंगे ऐसे में 20 yards है और ऐसे में 5 yards है totally 50 yards हो जाता है इसमें हम हर कु करना है इस rectangular path में और जितना distance आप cover कर सकते है maximum distance cover करने की कोशिस करना है इसमें भी एक trial run दिया जाता है practice trial दिया जाता है participant को और साथ-साथ जब भी participant चाहे तब वो रोक सकते है यानि कि जरूरी नहीं कि 6 minute ही चलाना पड़ेगा जितनी उनकी capacity हो उतना उनको चलाया जाएग और फिर उसको measure किया जाएगा note किया जाएगा कितना distance उन्होंने cover किया यह हो गया हमारा 6 minute का जो हमारा test है इसमें जो nearest meter है उसके हिसाफ से distance को measure कर लेते हैं और यह उसकी scoring हो गई What is BMR? How to compute BMR? अब यहाँ पर question सेर्फ BMR की definition पूछ सकता है या फिर factors affecting BMR पूछ सकता है इसको हम पूरा एक साथ देख लेंगे BMR का full form होता है basal metabolic rate यह 1 mark के लिए आ सकता है इसका मतलब होता है जब हमारी body rest पे है तो हमें जो functions हमारी body करती है जैसे कि breathing हो गया circulating of blood हो गया हमारा body temperature को maintain करना हो गया इन सब चीजों में जो energy जाती है उसको हम बोलते है हमारा BMR जो हमारी total energy expenditure है उसका 60 to 75% जो है इन functions में body का जाता है इसके बाद जो हमारा BMR है वो age, gender, body composition, हमारे genetics, thyroid function, thyroid function जो हमें एक gland होती है वो metabolism को बहुत ज़्यादा effect करती है तो उसके function यह सब चीजों से हमारा BMR है वो effect होता है BMR formula males के लिए और females के लिए अलग-अलग होता है इसको आप एक बाद पढ़ दीजिएगा इसके आन age group 5-8 years के लिए अलग items है और 9-8 years के लिए अलग items है सारो का हम एक एक करके देखने वाले है इसमें भी आपको objectives, procedures, scores और equipment पता होने चाहिए तो सीधे हम एक एक करके देखेंगे सबसे पहले हमारा 5-8 years वाला जो group है जो कि हमारा class 1-2-3 के जनरली बच्चे होते है इसमें पह पर आ सकता है कि भाई एक को आप अच्छे से explain करो तो तीनों का explanation फटा-फट देखने वाले है सबसे पहले हमारा BMI, BMI यानि कि body mass index एक numerical value है एक person के body fat की based upon उनकी height और उनका weight इसके basis पर इस number के basis पर आप मताते है कि एक person underweight है, normal weight है, overweight है या फिर obese है इसमें हमारा पास formula क्या ह weight in kilogram divided by height in meter square यानि कि weight जो कि kilogram में होगा divided by height जित्ती भी आपकी height है उसका हम square कर देंगे height multiplied by height और इस formula से हम किसी भी person का BMI निकाल सकते हैं, अब अगर आपका BMI 18.5 के नीचे आता है तो आप underweight है, 18.5 से 24.9 आता है तो आप normal weight है और यह पूरा इसका chart है आप pause करके पढ़ सकते यह chart important है इसको skip मत करिएगा यह details आपको याद होनी चाहिए तो BMI में मैंने काफी कमी information डाली है जो सबसे ददा information important वाली information है तो यह आपको पूरी अच्छे से याद होनी चाहिए अब है हमारा flamingo balance test इसका purpose है हमारे एक pair में हम कितने अच्छे से balance कर सकते है stationary position में उसको assess करना leg, pelvis, trunk muscles इसमें involve होती है तो उनकी strength भी इसमें test हो जाती है equipment एक normal surface चाहिए जो कि slippery ना हो एक stopwatch चाहिए और एक beam चाहिए याने की beam याने की wooden या फिर metal जिस पे आप खड़े होके इस test को perform करने वाले हो अब करते कैसे है आप इस beam की उपर खड़े होके किसी भी pair पे आप भी ले सकते हो उसका हाथ पकड़ सकते हो खड़े होने के लिए और जो पीछे आप पैर है उसको आप इस तरीकी से पीछे पकड़ रहे होगे हाथ आपका normally extended रहेगा इस position पे आप अपना जो support है instructor का उसको छोड़ोगे और जैसी आप support छोड़ते हो एक timer start कर दिया जाएगा जो note किया जाएगा तब तक जब तक आप गिरते नहीं हो तो मान लेते हैं आप इस beam से गिर जाते हो या फिर आपका जो पीछा पैर है यह आप से छूट जाता है तो उसको timer को तो रहनते स्टॉप कर दिया जाएगा और फिर से आपको खड़ा कराया जाएगा फिर से आप बैलेंस करोगे खुद पे आपका timer faces start हो जाएगा वहीं से continue होगा और timer जब तक आपका 60 seconds तक नहीं जाता है तब तक आप इस process को continue करते रहोगे मान लेते 60 seconds बैलेंस करने में आप 4 बार गिरे तो 4 आपका यह score हो गया लेकिन आप 30 seconds करने में ही 15 बार गिर चुके हो तो जैसे 30 seconds में आप 15 बार गए तो आपका जो test चलना था उसको तो बंद कर दिया जाएगा यहीं कि आप बैलेंस नहीं कर पा रहे हो तो यह हो गया हमारा पूरा इसका purpose इसका equipment required इसका procedure इसका scoring अब पटा फटा हम बागी जितने भी हमारे test है उनको भी देखेंगे plate tapping test यह आपके hands में कितना अच्छा coordination हो कितनी speed से वो move कर सकते है उसका test है equipment आपको एक table चाहिए प्रिफर किया जाता है कि adjustable table हो क्योंकि सबकी अलग-अलग height होती है फिर दो yellow disc चाहिए 20 cm diameter की और एक rectangle चाहिए rectangle जिसका 30 by 20 cm इसका length or width हो और एक stopwatch चाहिए time measure करने के लिए आप करेंगे कैसे height case आपसे table को लगा दिया जाएगा adjust करके beach में पहले जो side में दो disc रखी जाएगी जिनके beach का distance हो 60 cm होना चाहिए और उनके एकदम beach में इस rectangle लगकर हम रख देंगे आपका जो non-dominant hand है मालने चाहिए left hand है और non-dominant उसको यहाँ पर रखा जाएगा और right hand से जैसे stopwatch चालो होगी आप इस disc को touch करेंगे फिर इस disc को फिर वापिस इसको फिर वापिस इसको और यह तब तक continue हो रहेगा जब तक आप 50 taps नहीं कर लेते हैं यानि कि आपने इसको touch किया और फिर इसको touch किया तो यह हो गया एक cycle फिर आपने इसको किया फिर से इसको किया यह दूसरा cycle फिर इसको फिर इसको 25 cycles हमें करने है और टोटल 25 taps हम करेंगे और जैसे ही आपका हो जाता है stopwatch रोग दी जाएगी और इस time को record कर लिया जाएगा यह होता है हमारा plate tapping test जो एक चीज़ हम discuss कर चोक है BMI इसको हम फिर से discuss नहीं करेंगे बाकिकों को हम detail में discuss करेंगे questions इसके भी वैसे ही आ सकते है एक question में सबके नाम पूछ ले जाए सबके objective पूछ लिया जाए या फिर objectives के सब बोल दिया जाए कि किसी एक को आप detail में explain कर दो तो हम सबको एकदम detail में देखने वाले हैं BMI हमारा हो चुका है तो BMI के बाद हमारे पास है 50 meter speed test इसमें आपकी acceleration आपकी speed assess की जाएगी आपको क्या क्या चाहिए या तो आपको वास mark track हो पहले से या फिर measuring tape जिससे हम track बनाएंगे stopwatch और cone और साथ-साथ at least 60 meter का running track 50 meter हम दोड़ेंगे तो कुछ time हमें आगे भी रोखने में भी लगेगा procedure क्या है आप जो line है आपकी starting point उसकी ऊपर या उसके पीछे से खड़े रहेंगे standing static start होगी आने कि आप normal running position में जैसे हम खड़े होते हैं वैसे खड़े होगे और stopwatch on होने पर आप 50 meters दोड़ेंगे आपका time note किया जाएगा इसके पहले आप लिखेंगे इसमें आपकी scoring आपका completion कितने time में हो रहा है उसके हिसाब से की जाएगी आप 600 meter run या walk purpose है इसका cardiovascular fitness या पर cardiovascular endurance को टेस्ट करना requirement है stopwatch की एक whistle की marker cone ताकि हम mark कर सके line powder यानि कि हमारा चूना जिसने हम line मनाएंगे measuring tape हमें चाहिए 200 या 400 meter का हमें track चाहिए जिसकी at least 1.22 meter या फिर at worst 1 meter की width होनी चाहिए और इस पर हम अपनी race करेंगे अब इस race में running और walking दोनों allowed रहती है participants को बोला जाता है कि जितनी तेज़ आप दोड सकते हैं या फिर walk कर सकते हैं आप इस distance को cover करना है जैसे रेडी बोला जाएगा stopwatch on की जाएगी आपको दोडना स्टार्ट करना है और distance cover करना है अब एक चीज़ यहाँ पर जो हमारा ground है 400 meters का है जो कि हमारा standard ground होता है रे 600 meters के जो कि यहाँ पर खतम होगी तो जब आप अपनी finish line को cross करेंगे तो आपको time बताया जायता है कि कितना time आप cover कर चुके कितना time आप ले चुके हैं ताकि participants को भी time का idea रहे उसे साब से वो अपना distance को cover करेंगे इसके बात अगला है sit and reach test अब यह वाला test हमाई flexibility के सकते हैं इस dimensions का यह box होता है जिस पर हमारे pair रखे जाते हैं जिस पर उपर side measurements होती है जिससे आप measure करते हूँ कितना आपकी reach है कितनी आपकी flexibility है जहाँ पर हमारे pair touch हो रहा है जहाँ पर हमारे pair place किये जाएंगे वह चीज़ exactly 23 cm mark की होनी चाहिए इसको एक flat surface पर कराया जाता ह जिम mat की उपर इसको हम कराएंगे या फिर cushion surface पर हम कराएंगे अब इसमें कैसे कराएंगे simply आप normally बैठेंगे आपके knees straight होना चाहिए instructor knees को straight करने में help भी कर सकता है अगर आपके knees बार-बार उट रहे हैं तो और आपको बोला जाएगा कि आपको farthest जाना है कोई जरकी movement नही आपको कुछ attempts दिये जाएंगे एक दो बार practice करने के लिए उसके बाद आप जिस भी farthest reach को आप hold कर पाएंगे उसको measure कर लिया जाएगा यह हमारा sit and reach test अब हम देखेंगे हमारा strength test है एक हमारा abdominal partial curl up और दूसरा है हमारा push-up boys के लिए normal push-up girls के लिए modified push-up सबसे पहले देख ल support के लिए और हमाई core stability के लिए बहुत important होता है इसको पूरा test करना equipment क्या क्या चाहिए एक flat surface चाहिए यह हमें a cushioned mat इसमें दो पहले lines बनी हो stopwatch चाहिए 30 seconds इसका time होता है और recording sheet चाहिए जिसमें pen से record करेंगे आपका कितना result आता है procedure क्या है आप अपने knees को 90 degrees पे bend करके late जाए करेंगे अपने trunk को उपर करेंगे at least six inches आप उपर जाएंगे अपने जो हाथ है वो आगे की तरफ जमीन से touch होके आगे की तरफ जा रहे होंगे और वापिस से उपर जाके आप वापिस से flat जमीन पर लेटेंगे जो shoulder blade से वो जमीन से touch होना चाहिए यह जितनी बार आप कर ल starting position क्या होती है वैसे तो हम सबको idea pushup क्या होता है मैं फटाक से explain कर देता हूँ हमारी जो back है body एकदम straight line में होना चाहिए back नीचे या उपर curve नहीं होनी चाहिए hands एकदम straight रहेंगे लगबाग shoulder length पे feet के बीच में हलका सा gap राएगा यह हो गई हमारी starting position अब इस position से हम नीचे जाएंगे या तो जब तक हमारे elbows के बीच में 90 degree का angle नहीं बनता या फिर हम यहां पे कोई object रख सकते हैं जिसको हम touch करेंगे उस depth पे touch करके हम वापिस से उपर आएंगे यह हो गया एक हमारा complete pushup और यह हम तब तक करेंगे जब तक हम completely exhaust नहीं हो जाते हैं या फिर हम number of pushups र रहा है starting जरी आपके जो knees हैं वो ground को touch कर रहा होंगे instead of आपके feet तो यह अंतर्य इससे क्या होता है pushups काफी ज़्यादा easy हो जाते हैं इसी के साथ हमारी यह जो वीडियो है वो खताम होती है सारे topics हमने cover कर दिये आप link जरूर चेक कीजिएगा description के वहाँ पे सारे important links में जाए कोई वीडियो उठाए तो comment section में आप पूच सकते हैं वीडियो अच्छा लागा तो like, share, subscribe जरूर कीजिएगा बाइबाइबाइबाइब साहिने आप लेफटाइब वीडिया